ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। गंगा में धुले हुए पाप कहाँ जाते हैं? क्या आप गंगा में पाप धोने के लिए जाते हैं, लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि गंगा में जो आप पाप धुलकर आते हैं वे कहाँ जाते हैं? चलिए आइए आज मैं आपको बताती हूँ। एक बार एक ऋषि ने सोचा कि लोग गंगा में पाप धोने जाते हैं तो इसका मतलब हुआ कि सारे पाप गंगा में समा गए और गंगा भी पापी हो गई। अब ये जानने के लिए तपस्या की कि पाप कहाँ जाता है। तपस्या करने के फलस्वरूप देवता प्रकट हुए तो ऋषि ने पूछा कि भगवान, जो पाप गंगा में धोया जाता है वो पाप कहाँ जाता है? भगवान ने कहा कि चलो गंगा जी से पूछते हैं। दोनों गंगा जी के पास गए, कहा हे गंगे, जो लोग आपके यहाँ पाप धोते हैं इसका मतलब आप पापी हुई। गंगा ने कहा, मैं क्यों पापी हुई? मैं तो सारे पापों को लेकर जाकर समुद्र को अर्पित कर देती हूँ। अब वे लोग समुद्र के पास गए। हे सागर, गंगा पाप आपको अर्पित कर देती है, इसका मतलब आप पापी हुए। समुद्र ने कहा, मैं क्यों पापी हुआ? मैं तो सारे पापों को लेकर भाप बनाकर बादल बना देता हूँ। अब वे बादल के पास गए और कहा, हे बादलों, समुद्र में जो पाप पापों की भाप बनकर बादल बना देते हैं, इसका मतलब आप पापी हुए। बादलों ने कहा, मैं क्यों पापी हुआ? मैं तो सारे पापों को वापस पानी बरस बरसाकर धरती पर भेज देता हूँ, जिससे अन्न उपजता है और जिसे मानव खाता है। उस अन्न में जो अन्न जिस मानसिक स्थिति में उगाया जाता है और जिस वृत्ति से प्राप्त किया जाता है, जिस मानसिक अवस्था में खाया जाता है, उसी के अनुसार मानव की मानसिकता बनती है। इसलिए कहते हैं, जैसा अन्न खाए वैसा ही बनता है मन।